और मैं इस बात को कहके जा रहा हूं उनकी हिम्मत नहीं हुआ हटाने की उनकी हिम्मत नहीं हटाने की और वैसे भी वैसे भी जनता इनको मुख्यमंती नहीं चाहती थी आप सब जानते हो अभी 84 अधिकारी जो सिवेश सर्विंस में रेटायर हो गए हैं बड़े अधिकारी हैं देश के और प्रदेश के बड़े अधिकारी हैं उन्होंने चिठी लिख करके दिया है कि हमें ऐसे पुजारी मुख्यमंती की जरुवत नहीं है और ये बात हम नहीं कह रहे हैं और सोचो एक नेता पुजा करता रहा वो मुख्यमंती नहीं बन पाया दूसरा पुजारी काला चश्मा लगा के आए और मुख्यमंती बन गए कि कौन से मंदर की वो नहीं बन पाये वो बिचारे पुजा करते रहे तब ही कोई काला चश्मा लगा के आए वो पुजारी मुख्यमंती बन गए बताओ ये सच है कि नहीं है सच क्या धोका दिया इनोंने उत्तब्रदेश तरक की और खुशाली के रास्ते बेजारा था पूरी खुशाली के रास्ते बेजारा था उस प्रदेश के विकास को रोता है कहा कि हम किसानों का कर्च माफ कर देंगे कहा कर्च माफ हुआ किसानों का नहीं माफ किया धोका दिया नहोंने आए दोगनी करने की बात कहीं बताओ गन्ना पहला करते होगे बताओ आपकी आए दोगनी हुई के नहीं हुई धान लेकर के हमारा किसान भटकता रहा कहीं धान के कीमत नहीं मिली आलों का किसान आद बंत्या कर रहा है